हेलो गाइस, आप देख रहे हैं SK11 EXPERT का यूट्यूब चैनल और आज के इस वीडियो में हम यहाँ पर बात करने वाले हैं जो आपको ग्लूसेस्टरशायर वर्सेस नॉर्थहैम्पटनशायर के बीच में English domestic one day cup से ग्रुप बी का जो आज आज आपको मैच खिला था दिखने वाला है आफ्टरनून में। इस मैच के बारे में हम एकदम अच्छे से बात करेंगे। पूरी जानकारी गाइस इस मैच के रिलेटेड आपको इस वीडियो में एकदम डिटेल में मिलने वाली है। दोनों टीम का स्क्वाड ऑलरेडी अनाउंस हो चुका है इस मैच के लिए, तो हम वो देखेंगे, क्या प्लेइंग इलेवन रह सकती है वो देखेंगे और दोनों टीम के प्लेयर्स के स्टैट्स देखेंगे, इस सीज़न जो मैचेस हुए हैं उसके, और साथ में हम लास्ट सीज़न के भी स्टैट्स देखेंगे, ठीक है। तो सब कुछ एकदम अच्छे से डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं, तो गाइज़ आप वीडियो को पूरा देखिएगा। बाकी गाइज़ आपके लिए सरप्राइज़ गिव अवे भी है, ठीक है, जितने भी आ, नए लोग इस वीडियो को देख रहे हैं उनके लिए, क्योंकि टेलीग्राम चैनल पर जो मेरे मेंबर्स हैं उनके लिए तो मैं give away already yesterday night को ही अनाउंस कर चुका हूँ। बहुत बड़ा गिव अवे है गाइज़, तो उसके बारे में भी मैं आपको इस वीडियो में जानकारी दूंगा, इसलिए वीडियो को पूरा देखिएगा। बाकी वीडियो को स्टार्ट करने से पहले सबसे इंपॉर्टेंट बात, इस मैच की फाइनल टीम अपडेट और साथ में गाइस कमाल के गिव अवेज, Betting Prediction, उसके लिए आपको हमारे टेलीग्रा-, टेलीग्राम चैनल पर ज़रूर से ज़रूर ज्वाइन करना है। आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप उस लिंक पर क्लिक कर कर हमारे टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन कर सकते हैं। बाई चांस अगर डिस्क्रिप्शन वाला लिंक काम ना करे फिर आप अपने टेलीग्राम में जाएं, सिंपली सर्च करें at the rate S K eleven expert capital letter में। उसके बाद गाइज आपको हमारा ओरिजिनल टेलीग्राम चैनल मिल जाएगा जिसमें ऑलरेडी छत्तीस सौ से ज़्यादा लोग ज्वाइन हैं, तो आपको भी ज्वाइन कर लेना है। अब चलिए गाइज इस वीडियो को मैं यहाँ पर स्टार्ट करता हूँ, ठीक है। पिच के बारे में मैं ज़्यादा नहीं बताऊँगा क्योंकि नए ग्राउंड पर मैच हो रहे मैच हो रहा है, ठीक है, तो आप न्यूट्रल विकेट ही मान कर चलिएगा। सबसे पहले यहाँ पर हम ग्लूसेस्टरशायर टीम पर आते हैं गाइस। तो ग्लूसेस्टरशायर की टीम एक मैच खेली है अभी तक, जो कि वो जीत कर आ रही है, ठीक है। लेकिन गाइस इनके स्क्वाड में चेंजेस हैं। लास्ट मैच में इनके ओपनर बेन चार्ल्सवर्थ खेले थे, वो इस मैच में स्क्वाड में नहीं है इंजरी के चलते, तो वो बाहर हैं। और साथ में हैरी टेक्टर ये भी अवेलेबल नहीं है, ठीक है। तो ये दोनों प्लेयर इस मैच में नहीं खेलने वाले हैं, इस बात का आप ध्यान रखिए। बाकी मुझे ये प्लेइंग इलेवन खेलता दिख रहा है, इनके लिए आपको क्रिस डेंट के साथ बेन वेल्स ओपनिंग करते दिखेंगे। वन डाउन ओलिवर प्राइस आ सकते हैं, टू डाउन पर जैक टेलर, थ्री डाउन पर जेम्स पेरिस इनकी कैप्टन और विकेट कीपर, फोर डाउन पर टॉम प्राइस, फाइव डाउन पर जफर गोहर, सिक्स डाउन पर अनवर अली जो कि इनके नई साइनिंग है, ठीक है। फिर तीन बॉलर जॉस सो, जमन अख्तर और पॉल वैन मिकरन। मैं गाइज यहाँ पर चाहता हूँ कि यहाँ पर टॉम स्मिथ खेले, जो कि बहुत अच्छे लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बॉलर हैं, ठीक है। अब देखते हैं टीम खिलाती है नहीं। वैसे गाइज ग्रेम वैन वुरन भी ख़राब नहीं है, ठीक है, वो भी अच्छे ऑलराउंडर हैं, तो टीम चाहे तो उनको भी खिला सकती है। अभी नीचे हम उनके बारे में भी डिस्कस करने वाले हैं। तो गाइज़ अगर आप फर्स्ट मैच का यहाँ पर स्टैट्स देखेंगे तो क्रिस डेंट ने आठ रन किए, ओलिवर प्राइस प्राइस बहुत अच्छा खेले, एक सौ सोलह नॉट आउट की कमाल की पारी खेली, बॉलिंग की तीन ओवर की लेकिन महंगे रहे, विकेट नहीं मिला। जैक टेलर ने इक्यावन नॉट आउट की अच्छी पारी खेली, जेम्स बैरिसी ने तेईस किए, जफर गौहर ने अच्छी बॉलिंग कराई, दस ओवर में तीन मेडन देकर एक विकेट ली। बाकी जॉस सो को आठ ओवर की बॉलिंग में एक विकेट मिला, काफ़ी महंगे रहे, ठीक है।
जमन अख्तर को नौ ओवर की बॉलिंग में तीन विकेट मिला, इन्होंने काफ़ी अच्छी बॉलिंग की और पॉल वैन मीकरन को दस ओवर की बॉलिंग में चार विकेट मिला। तो फर्स्ट मैच में ग्लूकेस्टरशायर के बैटिंग और बॉलिंग दोनों का परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा था। बाकी गाइस बेंच पर इनके पास ये कुछ प्लेयर हैं, अजीत दाल जो कि फर्स्ट मैच खेले थे, मुझे लगता है इस मैच में बाहर जाएंगे। बाकी ग्रेम वैन वुरन है जो कि फर्स्ट मैच नहीं खेले, मे भी हो सकता है खेल जाए। टॉम इसके स्मिथ के भी थोड़े से खेलने के चांसेस हैं। बाकी डोमिनिक गुडमैन और जो फिलिप्स, इनके खेलने के चांसेस नहीं है और ये दोनों प्लेयर स्क्वाड में नहीं है तो आप इनको इग्नोर करिएगा। अब आगे बढ़ते हैं गाइस, यहाँ पर हम लास्ट सीजन के स्टैट्स पर आते हैं, ठीक है, ग्लूकेस्टरशायर के प्लेयर्स के। ये एक सबसे इंपॉर्टेंट स्टैट्स है गाइस, तो ये आप एकदम अच्छे से देखिएगा। सबसे पहले अगर आप रन्स में देखेंगे तो जैक टेलर लास्ट सीजन के टॉप रन स्कोरर थे, ठीक है, बहुत अच्छा खेले थे। बाकी इनके बाद जेम्स पेरिसी का नंबर नाम आता है, ये भी काफ़ी अच्छा खेले थे। ओलिवर प्राइस भी अच्छा खेले थे, जफर गोहर भी अच्छा खेले थे बैटिंग से, बेन वेल्स डिसेंट थे, क्रिस डेंट भी डिसेंट थे और टॉम प्राइस भी गाइस डिसेंट थे। विकेट्स में देखेंगे तो टॉप विकेट टेकर जफर गोहर थे, फिर पॉल वैन मिकरन का नाम आता है, फिर जैक टेलर का, फिर टॉम स्मिथ का, ठीक है, फिर टॉम प्राइस का और फिर ओलिवर प्राइस एंड अजीत दाल का, ठीक है। तो ये बात का आप ध्यान रखिएगा। अब चलिए गाइज हम यहाँ पर कुछ एक्स्ट्रा प्लेयर के भी स्टैट्स देख लेते हैं जो कि स्क्वाड में पहली बार ऐड किए गए, जैसे ग्रेम वैन वुरन, इनका देखेंगे तो 79 मैचेस में 900 से ऊपर रन है, 24 का बैटिंग एवरेज और 50 विकेट है। ये इनका लिस्टे करियर का स्टैट्स है गाइस, यानी कि ओडीडी डोमेस्टिक, ठीक है, जो कि ये मैच है। बाकी अनवर अली पाकिस्तान के प्लेयर हैं, अच्छे ऑलराउंडर हैं, आपने इनको पीएसएल में काफ़ी खेलते देखा होगा। इनके पास लिस्टे में एक मैच में 2420 रन है, 32 का बैटिंग एवरेज है और साथ में 177 विकेट है, ठीक है, तो काफ़ी अच्छा स्टैट्स है। डोमिनिक गुडमैन के पास दो मैच में कोई विकेट नहीं है और जो फिलिप्स का फर्स्ट क्लास करियर का स्टैट्स है, ठीक है, यानी कि गाइस डोमेस्टिक टेस्ट, इनके पास दो मैच में 123 रन है इकतालीस के एवरेज के साथ। अब आगे बढ़ते हैं गाइस, हम दूसरी टीम नॉर्थहैम्पटनशायर पर आते हैं, इनका प्रोबेबल इलेवन डिस्कस करते हैं। तो इनका ये फर्स्ट मैच होने वाला है और ये स्क्वाड है गाइज इनका थर्टीन मेंबर का और मुझे ये प्लेइंग इलेवन खेलता दिख रहा है, नाइन्टी नाइन परसेंट यही खेलना चाहिए, ठीक है। इनके लिए आपको रिकार्डो वैस्कोनेल्स ओपनिंग करते दिखेंगे पृथ्वी शॉ के साथ, ठीक है। वन डाउन आएंगे इमोलियो गे, टू डाउन पर सैम वाइटमैन, थ्री डाउन पर रॉब कियोग, फोर डाउन पर लुइस मैकमैनस इनके कैप्टन और विकेट कीपर, फाइव डाउन पर लुक प्रॉक्टर, सिक्स डाउन पर टॉम टेलर, सेवन डाउन पर जैक वाइट, एट डाउन पर एलेक्स रसल और नाइन डाउन पर बेन सैंडरसन, ठीक है। बाकी बेंच पर इनके पास जस्टिन ब्रॉड हैं जिनके ना के बराबर खेलने के चांसेस हैं। फ्रेडी हेल्डिच एक अच्छे बॉलर हैं, स्पेशली इनका टी ट्वेंटी मैचेस में काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस रहता है। अभी recently English T twenty blast में काफ़ी अच्छी इन्होंने बॉलिंग कराई थी, तो इनके खेलने के चांसेस हैं गाइज, ये अच्छे स्पिनर हैं, टीम चाहे तो इनको खिला सकती है, ठीक है। अब गाइज आगे बढ़ते हैं, नॉर्थहैम्पटनशायर के लास्ट सीजन के स्टैट्स पर आते हैं प्लेयर्स के। उससे पहले मैं आपको जो सबसे बड़ा गिव अवे है जो मैंने कल टेलीग्राम चैनल पर अनाउंस किया है उसके बारे में यहाँ पर कुछ ही देर में, यहाँ पर बहुत कम टाइम में फटाफट से जानकारी दे देता हूँ। तो ये गाइज मैं टेलीग्राम चैनल पर आपको लेकर आ चुका हूँ, यही हमारा ओरिजिनल टेलीग्राम चैनल है, ठीक है, आपको यहीं पर ज्वाइन करना है।
ये देख सकते हैं गाइस, आज ही मैंने पेटीएम कैश गिव अवे के विनर विनर अनाउंस किए हैं, ठीक है। हाँ, तो बहुत सारे गिव अवेज भी मैं आपके लिए करा कराता रहता हूँ। और जो सबसे बड़ा गिव अवे गाइस मैंने अनाउंस किया वो ये है, ठीक है। आपके सामने गिव अवे के डिटेल्स हैं। कल ही मैंने गाइस रात को अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर दस बजे के करीब मैंने गिव अवे अनाउंस किया है। बहुत सिंपल रूल्स हैं गाइस, जिनको आपको फॉलो करके आप यहाँ पर फ्री में मूवी का टिकट जीत सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर ट्वेंटी टिकट्स मैं टोटल डिस्ट्रीब्यूट करने वाला हूँ ओ एम जी टू मूवी की, जो कि एलेवेंथ अगस्त को आ रही है, ठीक है। इसके गाइस गिव अवे के रूल सिंपल है, आप देख लीजिए। यहाँ पर जितने भी वीडियो गाइस इस वीडियो के बाद अपलोड होंगे चैनल पर, ठीक है, टेंथ अगस्त तक सारे वीडियोस को आपको लाइक करना है, उसमें एक कमेंट करना है और साथ में आपको हमारे यूट्यूब चैनल और टेलीग्राम चैनल, इन दोनों चैनल को सब्सक्राइब और ज्वाइन करके रखना है। बस यही सिंपल रूल है गाइस, हर दिन आपको हर वीडियो में फॉलो करना है, ठीक है। टेंथ अगस्त को यहाँ पर मैं आफ्टरनून में विनर अनाउंस करूँगा ट्वेंटी, और ट्वेंटी विनर्स को यहाँ पर एलेवेंथ अगस्त जिस दिन मूवी रिलीज हो रही है ओ एम जी टू, उस दिन उस दिन का सारा टिकट्स यहाँ पर मिल जाएगा उनको, ठीक है, जो विनर्स बनेंगे। जब भी आपको चाहिए होगा एलेवेंथ अगस्त का guys, first show, second show, third show या फिर कभी भी, ठीक है, एलेवेंथ अगस्त को आपको टिकट मिल जाएगा, ठीक है। तो बहुत कमाल का गिव अवे है जो कि मैंने अनाउंस किया है, ठीक है। तो होप आप सभी लोग ज़रूर पार्टिसिपेट करिए, मुझे उम्मीद है आप लोग ज़रूर पार्टिसिपेट करेंगे। बाकी गाइज़ ये गिव अवे मैंने इसलिए किया है क्योंकि गाइज़ ये जो मूवी आने वाली है ना, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है हमारे सोसाइटी के लिए, ठीक है। तो आप अपने फ्रेंड्स फैमिली सबको बताइए इस मूवी के बारे में, ओ एम जी टू के बारे में, जो कि इलेवेंथ अगस्त को आ रही है। कल ही इसका ट्रेलर भी आया गाइज़, तो वो भी आप चाहें तो यहाँ पर शेयर कर सकते हैं अपने फ्रेंड्स फैमिली मेम्बर्स के साथ, ठीक है। बाकी आप सभी लोग जाएं और इस मूवी को ज़रूर देखें एलेवेंथ अगस्त से, बहुत कमाल की मूवी रहने वाली है। इसका जो मैसेज है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है सोसाइटी के लिए, ठीक है। तो आप लोग ज़रूर से ज़रूर जाकर देखिए। बाकी जो गिव अवे मैंने अनाउंस किया उसमें ज़रूर पार्टिसिपेट करिए गाइस, ठीक है। और अगर आप अच्छे से पार्टिसिपेट करते हैं तो डेफिनेटली गाइस आपको यहाँ पर फ्री में मूवी का टिकट मिल सकता है। अब चलिए गाइस हम लास्ट सीजन के स्टैट्स पर आते हैं नॉर्थहैम्पटनशायर के प्लेयर्स के, ठीक है। तो ये इनका लास्ट सीजन का स्टैट्स है गाइस, काफ़ी प्लेयर अवेलेबल नहीं है तो आपको कम ही प्लेयर का स्टैट्स दिख रहा है। तो वैस्को नई लास्ट सीजन के टॉप रन स्कोरर थे, काफ़ी अच्छा खेले थे। इनके बाद इमोलियो गे का नाम आता है, फिर लुइस मैकमैनस का, फिर रॉब क्योग का, ठीक है। और फिर गाइज यहाँ पर टॉम टेलर का। विकेट्स में देखेंगे तो Rob Keogh top wicket taker दिखेंगे क्योंकि काफ़ी सारे इनके बॉलर अभी अवेलेबल नहीं है, ठीक है, जो last season top wicket takers थे। फिर एलेक्स रसल का नाम आता है, फिर बेन सैंडरसन का और फिर टॉम टेलर का। अब आगे बढ़ते हैं गाइस, कुछ एक्स्ट्रा प्लेयर के स्टैट्स भी देख लेते हैं जो कि नए ऐड हुए स्क्वाड में इस सीजन। पृथ्वी शॉ का स्टैट्स देख लीजिए गाइस, जो कि India के प्लेयर है। फिफ्टी थ्री मैचेस में इनके पास टू हंड्रेड एंड सॉरी 2627 रन है, ठीक है, 52 के बैटिंग एवरेज के साथ, जो कि बहुत अच्छा स्टैट्स है गाइस इनका लिस्ट है करियर का। बाकी सैम वाइटमैन ऑस्ट्रेलिया के प्लेयर है, इनके पास 48 मैचेस में 870 रन है, 23 के बैटिंग एवरेज के साथ। लुक प्रॉक्टर का देखेंगे 48 मैच में 820 रन है, 33 का बैटिंग एवरेज है और साथ में 26 विकेट है। तो ये काफ़ी अच्छे ऑलराउंडर हैं गाइस, काफ़ी एक्सपीरियंस भी रखते हैं, ठीक है। इनका सिलेक्शन बहुत कम होगा तो डिफरेंशियल बन सकते हैं। बाकी जैक वाइट के पास ट्वेल्व मैच में सेवनटीन विकेट्स हैं, ठीक है, 29 के बॉलिंग एवरेज के साथ। जस्टिन ब्रॉड, इनके पास नाइन मैचेस में 288 रन है गाइस, 41 का बैटिंग एवरेज है और 119 का स्ट्राइक रेट है। ये इनका गाइस टी ट्वेंटी या इंटरनेशनल करियर का स्टैट्स है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। ये गाइस जर्मनी टीम के प्लेयर हैं गाइस जस्टिन ब्रॉड, ठीक है, तो ये बात का ध्यान रखिएगा। तो उनका national T twenty I matches का स्टैट्स है, ये ज़्यादा लिस्टे मैचेस नहीं खेले हैं। बाकी फ्रेडी हेल्ड्रिज का पाँच मैच में तीन विकेट हैं, लिस्टे करियर का स्टैट्स है जो कि उतना अच्छा नहीं है, लेकिन गाइज ये अच्छे बॉलर हैं। इनका जो यहाँ पर टी ट्वेंटी मैचेस का डेट स्टैट्स है वो काफ़ी अच्छा है। स्पेशली अभी जो recently English T twenty blast हुआ है उसमें इन्होंने काफ़ी अच्छी विकेटें निकाली है, ठीक है। तो बाई चांस खेलते दिखते हैं तो ये भी अच्छे डिफरेंशियल बन सकते हैं। तो गाइज इस मैच के रिलेटेड जितना भी डेटा स्टैट्स आपको जानना था सब कुछ मैंने एकदम अच्छे से आपको डिटेल में बता दिया है। तो होपफुली गाइज वीडियो आपको पसंद आ रही होगी। अगर गाइज आपको वीडियो पसंद आ रही हो तो एक लाइक ज़रूर कर दें, एक लाइक बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है आपके लिए रेगुलर वीडियोस बनाने के लिए। और चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को फटाफट से सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को भी ऑन करें ताकि आपको आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन मिलती रहे। अब चलिए गाइज़ यहाँ पर हम अपनी Dream11 की टीम डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले गाइज यहाँ पर हम विकेट कीपर सेक्शन पर आते हैं जहाँ पर तीन प्लेयर खेलने के चांसेस हैं। लुइक मैकमैनस के, जो कि यहाँ पर नॉर्थहैम्पटन साइड के कैप्टन हैं, काफ़ी एक्सपीरियंस प्लेयर हैं गाइज और अच्छे प्लेयर भी हैं, लास्ट सीजन काफ़ी अच्छा खेले थे। बाकी वैन बेल्स यंग प्लेयर हैं, टैलेंटेड प्लेयर हैं, ठीक है, डिसेंट है और ओपनिंग पर आपको मिलेंगे। इनको ग्रैंड लीग टीम में ही आप, मैं आपको सजेस्ट करूंगा। बाकी जेम्स बैरिसी है ग्लूकोस्टर साइड के कैप्टन, ये काफ़ी अच्छे प्लेयर हैं, ठीक है, ये भी अच्छा खेलते हैं रेगुलर, ठीक है, कंसिस्टेंट है गाइस। तो मैं अभी के लिए मैकमैनस बैरिसी दोनों को ले रहा हूँ, दोनों विकेट कीपिंग भी करेंगे और साथ में रन्स भी करेंगे, दोनों कैप्टन हैं, दोनों इंपॉर्टेंट बैटर हैं टीम के, तो मैं दोनों के साथ जा रहा हूँ। बाकी बेन वेल्स को आप ग्रैंड लीग टीम में ट्राई कर सकते हैं। अब आते हैं गाइस बैटर सेक्शन पर, जहाँ पर बेन चार्ल्सवर्थ नहीं है, ध्यान रखिएगा। पृथ्वी शॉ है जिनको मैं टीम में ले रहा हूँ, India से आते हैं, बहुत अच्छे प्लेयर हैं वैसे तो, टेक्निक वाइज सॉलिड है, ठीक है। रिसेंट फॉर्म उतना अच्छा नहीं है, ठीक है, आईपीएल में उतना अच्छा नहीं खेले, लेकिन फिर भी बैक करूंगा। बाकी वैस्को नेल्स हैं, लास्ट ईयर के टॉप रन स्कोरर नॉर्थहैम्पटन साइड के, ये भी काफ़ी अच्छे प्लेयर हैं गाइज, आपको ओपनिंग पर मिल सकते हैं, तो मैं इनको भी टीम में लेके जाऊंगा। सिलेक्शन भले ही कम है लेकिन मैं इनको लेके जाऊंगा। बाकी सैम वाइटमैन है ऑस्ट्रेलिया का प्लेयर, अच्छे प्लेयर हैं गाइज, इनका फर्स्ट क्लास करियर का स्टैट्स ज़्यादा अच्छा है as compare to list matches. इनको आपने बिग बैश लीग में भी यहाँ पर खेलते देखा होगा, वहाँ पर भी अच्छा खेलते हैं। टेक्निक वाइज सॉलिड प्लेयर हैं, आपके लिए डिफरेंशियल में आएंगे, ग्रैंड लीग में मस्ट आए हैं, इवन स्मॉल लीग में भी रिस्क लेकर ले सकते हैं, ठीक है। बाकी हैरी टेक्टर नहीं खेलेंगे इस मैच। जैक टेलर अच्छे प्लेयर है, फर्स्ट मैच में भी फिफ्टी की, साथ में लास्ट सीजन भी अच्छा खेले थे, कुछ बॉलिंग करना भी जानते हैं गाइस, तो ये एडवांटेज है इनके पास, तो मैं इनको लेके जाऊंगा, काफ़ी एक्सपीरियंस प्लेयर है, ठीक है। बाकी नीचे से इमिलियो के अच्छे प्लेयर है, लास्ट सीजन अच्छा खेले थे, ठीक है, फोर्टी के एवरेज से प्लस खेले थे, ओपनिंग पर आपको दिख सकते हैं, अच्छे डिफरेंशियल बन सकते हैं, ध्यान रखिएगा। क्रिस डेन डिसेंट है, ग्रैंड लीग पिक में आप इनको रखिएगा, ओपनिंग पर मिलेंगे गाइस, काफ़ी एक्सपीरियंस प्लेयर ये भी है, ठीक है। आ, अब गाइस यहाँ पर हम ऑलराउंडर सेक्शन पर आ जाते हैं, जहाँ पर ओलिवर प्राइस आपको मिलेंगे, जो कि बैटिंग ऑलराउंडर है, लास्ट मैच में सेंचुरी करके आ रहे हैं, साथ में कुछ बॉलिंग भी कर सकते हैं, तो मैं इनको लेके जाऊंगा। रॉब क्योग बैटिंग ऑलराउंडर है गाइस, वैसे बॉलिंग भी कर सकते हैं, ठीक है। लास्ट सीजन परफॉर्मेंस ठीक था बैटिंग बॉलिंग दोनों से, तो मैं इनको भी टीम में ले रहा हूँ। जफर गोहर को भी टीम में ले रहा हूँ गाइस, जो कि बॉलिंग ऑलराउंडर है, पाकिस्तान से आते हैं, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बॉलिंग करेंगे पूरे दस ओवर, साथ में रन्स भी कर सकते हैं फाइव डाउन पर आकर, इंपॉर्टेंट है, मैं लेके जाऊँगा। बाकी नीचे से गाइस लुक प्रॉक्टर खेलते हैं, तो ये काफ़ी अच्छे डिफरेंशियल बनेंगे, काफ़ी एक्सपीरियंस प्लेयर हैं, बैटिंग बॉलिंग दोनों से परफॉर्म कर सकते हैं, ध्यान रखिएगा। जी वैन वूरन भी काफ़ी अच्छे प्लेयर है, ये भी खेलते हैं तो अच्छे डिफरेंशियल बनेंगे, अभी थोड़े खेलने के चांसेस कम है। नीचे से अनवर अली पाकिस्तान के काफ़ी पाकिस्तान से आते हैं, अच्छे ऑलराउंडर हैं, बैटिंग बॉलिंग दोनों से परफॉर्मेंस दे सकते हैं गाइस, तो मैं इनको भी टीम में लेके जा रहा हूँ, भले ही सिलेक्शन कम है। जमन अख्तर ये फास्ट बॉलर है, रन से ज़्यादा उम्मीद मत रखिए, ठीक है। लास्ट मैच में अच्छी बॉलिंग करा के आ रहे हैं, आप ले सकते हैं गाइस, लेकिन मैं अभी नहीं ले रहा हूँ, ठीक है, ये मेरा कॉल है। बाकी टॉम प्राइस है, एक और डिसेंट ऑलराउंडर, बैटिंग बॉलिंग दोनों से परफॉर्म कर सकते हैं, अगर खेलते हैं गाइस तो ग्रैंड लीग टीम में मस्ट ट्राई है, इवन स्मॉल लीग में भी डिफरेंशियल बन सकते हैं। अब गाइस आते हैं बॉलिंग सेक्शन पर, जहां पर आपको मिलेंगे बेन सैंडरसन, जो कि काफ़ी अच्छे फास्ट बॉलर हैं, नॉर्थहैम्पटन साइड का मेरे हिसाब से मेन फास्ट बॉलर रहने चाहिए, ठीक है। विकेट विकेट निकालना जानते हैं गाइस रेगुलर बेसिस पर, तो आप इनको ले सकते हैं। बाकी टॉम स्मिथ खेलते हैं तो मस्ट पिक रहेंगे गाइस, इनके सिलेक्शन पर मत जाइए, विकेट टेकर है, साथ में कुछ रन भी कर सकते हैं, ध्यान रखिएगा। बाकी गाइस पॉल वैन मीकरन है, नेदरलैंड के फास्ट बॉलर, विकेट टेकर ये भी हैं, लास्ट मैच में भी काफ़ी अच्छी बॉलिंग करा के आ रहे हैं, तो आप इनको भी ले सकते हैं। बाकी टॉम टेलर हैं, एक और यहाँ पर अच्छे यहाँ पर बॉलर, बॉलिंग ऑलराउंडर, ठीक है, रन्स भी कर सकते हैं गाइस ये अच्छे खासे, तो ये गेम चेंजर कमाल के हैं, ध्यान रखिएगा। हेल्ड्रिच भी खेलते हैं तो ये भी गेम चेंजर बन सकते हैं, सिलेक्शन कुछ भी नहीं है। बाकी नीचे से आ, उतने कुछ खास ऑप्शन नहीं है तो मैं उन पर ध्यान नहीं दूंगा अभी के लिए। गाइस मैं यहाँ पर ले रहा हूँ Paul van Meekeren and Tom Taylor को। आपके पास एक बेन सैंडरसन भी काफ़ी अच्छे ऑप्शन है, आप चाहें तो उनको भी कंसीडर कर सकते हैं। इवन टॉम स्मिथ खेलते हैं तो वो काफ़ी अच्छे डिफरेंशियल बन जाएंगे, और साथ में गाइस हेल्ड्रिच भी, ठीक है, तो इन दोनों का ध्यान रखिएगा। तो ये बन जाता है अभी के लिए हमारा टीम का प्रीव्यू। अगर हम गाइस यहाँ पर सी वी सी के बेस्ट ऑप्शन की बात करें ना, तो सी वी सी के जो मुझे बेस्ट ऑप्शन गाइस दिख रहे हैं, ठीक है, उनमें गाइस यहाँ पर आते हैं जफर गोहर, अनवर अली, ठीक है, उसके अलावा रॉब क्योग, ओलिवर प्राइस, ये चारों ऑलराउंडर्स। अगर बैटर सेक्शन से किसी को करना हो तो पृथ्वी शॉ को कर सकते हैं, और, और विकेट कीपर सेक्शन से तो गाइज ये दोनों प्लेयर हैं ही अच्छे, James Barresi and Louis McManus, तो आप इनको भी कंसीडर कर सकते हैं। अगर गाइज आप मुझसे पूछेंगे ना तो मैं अभी के लिए अपनी कैप्टनसी दूंगा यहाँ पर ओलिवर प्राइस को सेफ जा रहा हूँ और वाइस कैप्टनसी जफर गोहर को, ठीक है। लेकिन मैं ये चेंज कर सकता हूँ, ओलिवर प्राइस थोड़ी बॉलिंग कम कर, कर कम करते हैं, ठीक है, तो ये चेंज मैं कर सकता हूँ फाइनल टीम में, ठीक है, तो ध्यान रखिएगा इस बात का।
तो गाइज़ ये अभी के लिए team का प्रीव्यू बन जाता है, ठीक है। इस team में डेफिनेटली 100% team में चेंजेस होने वाली है। फाइनल टीम अपडेट काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगी, सो एक बार फिर से रिमाइंड कराना, अगर आप अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन नहीं हुए हैं तो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उस लिंक पर क्लिक करें, हमारे टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन करें, ठीक है। फाइनल टीम अपडेट आपको वहाँ पर मिल जाएगी। बाकी आज की इस वीडियो में इतना ही गाइस। आपको वीडियो अगर पसंद आया तो जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। चैनल पर पहली बार आए, चैनल को फटाफट से सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी ऑन करें ताकि आपको आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन मिलती रहे। बाकी बहुत जल्द मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।